एक नया इतिहास रच जी जो आज तक मैं इंडिया दुनिया का बात तो नहीं कहूँगा मगर भारत बर्च में आज तक किसी ने इस तरह का अपने जनता का के परती उदारतापन और शेवा भावना नहीं आओं से तुम जी तुछी की होगी जिसके साथ माना होगा नमस्कार मैं जोती और आप देख रहे हैं अपना लाइव.news दोस्तो आज मैं आप लोगों को एक ऐसे महान नेता क्या यूं कहें जनता के नेता के बारे में बता रही हूँ जिनका कारेकरम गोबाल गन जिले के में कालगबग नौ दिनों से चल रहा है एक बिधायक जिनका नाम है अमरेंद्र कुमार पांडे और पपो पांडे द्वारा आयोजित नागरिक शम्मान समारों का आज नौवा दिन है जिसमें हर सो उल्लास के साथ नागरिकों का जन से लाव उम्र पड़ा है आज के सभा को संबोधन करते हुए 84 वर्षिये कॉंग्रेस विचारधारा के वयो युब्रिध अभिवावक खोपाल मनी त्रिपाठी ने इस सम्मान समारों के एतिहासिक अद्भूत एवं अदुत ये बताते वे बिधायक अमरिंदर कुमार पांडे जी को जनता के प्रती भावना को तर्शाते हुए इन्हे माओं शत्य तुंकी उपाधी दी है से नवाजा है वही एक गारजियन ने बिधायक जी के जन भावना पर सम्मोहित होकर जनता का सम्मान और जन प्रती निधी सब्द का शाब्दिक अर्थ मार्मिक तरीके से प्रकट किया है सभा को संभोतित करते हुए बिधायक अमरेंदर कुमार पांडे ने जनता के प्रती आभार प्रकट करते हुए उन्होंने कहा कि हमारा या कारेकरम हर साल चलते रहेगा सबसे बड़ी बात यहा है कि आंग्तुकों के लिए बिधायक द्वारा सम्मान के साथ साथ आंग्तुकों के आने के जाने एवं भोजन की वेवस्था की भी की गई है सभा के अंद में पिधायक अम्रेंद कुमार पांडे के भतीचा एवं चिला पारिशत अध्यक्ष मुकीस पांडे ने अपने संबोधन में कहा कि आज तक सम्मान समारों का मतलब लोग यही समझते थे किसी बड़े आदमी यानी नेता मंत्री डॉक्टर इंजीनियर आईएस आईपीएस क्या सम्मान समारों होगा लेकिन आज पहली बार किसी जन प्रतिनी दी द्वारा जनता को सम्मानित करने का कारेकरम देखा गया है जो आम लोगों के दिल में घर कर चुका है बिधायक जी के इस विचार धारा को मुकीस पांडे जी ने काफी सराहनिये एवं अतुल्निये कहा है दोस्तो आज नुवा दिन है आज बंगाल खाड सिरिसियां सासामुसा और रामपूर खरिया चार पंचायत के लोगों को सम्मानित किया गया है और कल लाश्ट है कल दसवा दिन है कल चालिस पंचायत के लोग हमारे पूरे हो जाएंगे हम अपने असर से सब को गाड़ी घोडा भेजने का काम किया भोजन कराने का काम किया सब को सम्मानित करने का काम किया चाहे जो भी हमारे अभिभावक हैं जो भी हमारे छोटे या बड़े परतिनीधी हैं जो भी हमारे मताएं बहने बुजूर्ग बच्चे बचिया नौजवान साथी हमने सब को सम्मानित करने का काम किया है और कल हमारा लश्ट है और फिर 2020 और कईस में इस सम्मान समारो का कारीक्रम होगा अब हमने तो हमेशा बोल हैं उनके लिए विए सम्मानित करने के वेवस्ता की जा रही है और उनको भी सम्मानित किया जाएगा हर साल चले गए हर साल कियों को हमेशा अत्रसर बारा बढ़ाते रहना और विजा पत्पल छंडा रहाते रहना इसी के आवने के साथ हम लोग इस भगवती की फोटों से मूर्ति के आपका सागत करते हैं और सागत गान में एक लाइन मात्र एक लाइन बोलूंगा ना ये चांद होंगे ना तारे रहेंगे मगर हम हमेशा पुखारे रहेंगे और ये सम्मान समारो जो आज आप लोग देख रहे हैं ये साथाल आयोजन नहीं है समझे मान बरावर सम्मान होता है जो एक नगर से एक त्रिष्टी से सब को देखता है उसे हम सम्मान कहते हैं और घर का प्रतिनिधी जनता का प्रतिनिधी छत्य का प्रतिनिधी पंचायत का प्रतिनिधी विधान सभा का प्रतिनिधी और लोक सभा का प्रतिनिधी कोई सामान नहीं होता है, होता को नहीं है, तो नीधिक अंतुता है खा जाना, हर आदनी के पास खा जाना है, उसका रक्षण होना चाहिए, इसलिए हम लोग प्रति उपसार का लगा करके, 22 उपसार बहुता है में आतरों में, और 22 उपसार में, एक रहारा उपसार का होता है लोग को पुरती लगा करें और प्रते ने जिए नहीं होता है वह अजब सम्मानित का या सम्मानित का जब हम कजिद्र करते थे हमिए था सब्सक्राइब या कोई बहुत बड़ा अपनी होगा मतलब सम्मानित लोग सुरू सी होते हैं लेकि जब भी सम्मानित सब्का या सम्मानित समरों के बारे में कोई बात करता था यह करता था है जरूर क्यों कोई मेता मतलब मुकीरा विधायक सामसत मंतरी डॉक्टर आई-एस पीसियस बड़े मैं इंडिया दुनिया का बात तो नहीं कहूंगा मगर भारत बर्ष में आज तक किसी ने इस तरह का अपने जनता का के प्रती उदारतापन और शेवा भावना नहीं रखा जो आज हमारे सामने अमिरंद कुमार जी ने रखा है जर यही इस तरह का अब कहा था एक बार माओं से तुम जी तुछी की होगी जिसके साथ माना हो है आप अपना एक छोटा से परिचे दें मैं भूपाल मरी तिरपाथी कांग्रेस माहिंजेच आदमी हूं मगर इनके सेवा भावना को देख करके मैं इनहें बहुत मानता हूं कि वैसा ही नेता देश में होना चाहिए कि जो जनता को अपना समझे अपना मा बाप बोल करके लड़का बोल करके उन्होंने सेवा किया आपके उम्र कितने हो गई बाबा अरे 84 आपने बहुत दुनिया देखी होगी ऐसा नेता कहीं देखे होगे बहुत देखा हूं मगर इस तरह का कभी देखा अरे सब्यार में प बहुत नेता लोग आये गए बहुत पाटी आया और गया इसके लिए अपने तन मंधन से अभारी अभारी हैं इसके लोग भी बहुत खूश है